Hello students, we are going to continue exercise 2.2, question number 1, part third. Find the zeroes of the quadratic polynomial 6x square minus 3 minus 7x. सबसे पहले इसमें आपने क्या ख्याल रखना है, यहाँ पर जो x वाली टर्म है ये 7x, इसको मिडल में रखना है। अक्सर यहाँ पर गलती हो जाती है, ये मिस्टेक नहीं करनी। सबसे पहले पावर टू रखनी है, फिर पावर वन, फिर बिना x वाली कांस्टेंट टर्म। इसके बाद हमारा पैटर्न सेम रहेगा, मिडल टर्म को स्प्लिट करना है। मिडल टर्म स्प्लिट करने के लिए हमने मेथड सीखा था P और S लिखना, यानी कि प्रोडक्ट और सम। P के आगे क्या करते थे, ये माइनस थ्री लास्ट वाला कांस्टेंट मल्टीप्लाई विद सिक्स, यानी कि माइनस एटीन, और S के आगे ये जो x का कोफिशिएंट है यानी कि माइनस सेवन। अब हमें ऐसे दो नंबर सेलेक्ट करने हैं, दो इंटीजर्स लेने हैं जिनकी प्रोडक्ट माइनस एटीन आए, जिनका सम माइनस सेवन आए। ये देखिए माइनस नाइन मल्टीप्लाई टू और इधर माइनस नाइन प्लस टू। बस यहीं से हमारी स्प्लिटिंग हमें समझ आ जाएगी कैसे करनी है। मिडिल टर्म को देखिए माइनस सेवन एक्स है ना, तो we will write minus nine x plus two x और लास्ट में वही माइनस थ्री। अभी फर्स्ट टू टर्म्स में देखते हैं कॉमन क्या है। सिक्स और नाइन में से थ्री कॉमन है और साथ में x भी। थ्री एक्स कॉमन आएगा, देखिए थ्री टू ज़ार सिक्स, एक एक्स बाहर लिख चुके हैं तो दूसरा एक्स आ जाएगा। माइनस थ्री के टेबल में नाइन थ्री ज़ार। अब देखो टू एक्स माइनस थ्री बन रहा है ना ब्रैकेट में, तो नेक्स्ट ब्रैकेट जो है वो सेम बननी चाहिए, यानी कि यहाँ पर कॉमन क्या आएगा, वन आएगा। और इसके बाद इस थ्री एक्स और प्लस वन को इकट्ठा करेंगे और ये टू एक्स माइनस थ्री अलग से। तो ये हमने factorization कर ली मिडल टर्म को स्प्लिट करके। अब zeroes निकालने के लिए क्या करते हैं, टू फाइंड zeroes हमने अपने पिछले Lecture में सीखा था, इसी प्रोडक्ट को ज़ीरो के इक्वल लिखना है। That means three x plus one multiply two x minus three, it should be equal to zero. अब दो चीज़ों की प्रोडक्ट ज़ीरो कब होती है, इधर three x plus one is zero और two x minus three is zero, यानी कि या तो फर्स्ट टर्म ज़ीरो आएगी या सेकंड टर्म ज़ीरो होगी। तो यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू एक तो आएगी माइनस वन बाई थ्री और यहाँ से ये माइनस थ्री उधर जाएगा तो प्लस का थ्री, टू नीचे आएगा, तो ये दो हमारे zeroes यहाँ से निकल जाएंगे x की वैल्यूज़। इसके बाद हमने इसी क्वेश्चन में वेरिफिकेशन करनी थी, राइट। अब वेरिफिकेशन देखिए ध्यान से, आसान है, मुश्किल नहीं है। वेरिफिकेशन के स्टेप्स कैसे करते थे? पहले sum of zeroes, sum of zeroes किसके इक्वल होंगे? माइनस बी बाय ए, ये फॉर्मूला है। दो zeroes क्या आए हमारे पास? एक तो आया माइनस वन बाई थ्री और दूसरा थ्री बाई टू। तो लेफ्ट साइड में इनको ऐड कर देते हैं। इधर b हमारे पास, अब यहाँ से समझ आना चाहिए b क्या है, माइनस सेवन और a six जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है। यहाँ पर सिक्स एलसीएम लेते हैं, ये बनेगा माइनस टू, थ्री थ्री ज़ार नाइन, सेवन बाई सिक्स। देखो बन रहा है ना same, seven by six is equal to seven by six, hence verified. तो इस तरह से मुश्किल नहीं है, sum of zeroes हो गया। और sum of zeroes के बाद सेकंड वेरिफिकेशन क्या है, product of zeroes. चलिए product of zeroes भी करके देख लेते हैं। For product of zeroes formula है सी अपॉन ए। अब प्रोडक्ट लेके देखें, minus one by three multiply three by two, c यानी कि लास्ट में जो कांस्टेंट है which is minus three, a मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि सिक्स है, थ्री से थ्री कट गया, थ्री वन ज़ार थ्री टू ज़ार, C we get minus one by two is equal to minus one by two, hence verified. तो relationships जो वेरीफाई करने हैं, इवन दो हमने लास्ट Lecture में सीखे थे, आज भी हमने स्टेप बाय स्टेप हर पार्ट को, थर्ड पार्ट को कंप्लीट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखिए, अब मैं आपको सभी सॉल्व करवाने वाला हूँ, फोर्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट और सिक्स्थ पार्ट। देखिए फोर्थ पार्ट क्या है, फोर्थ पार्ट है four u square plus eight u. अब यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि इसको कैसे किया जाए। देखो factorization करनी है तो एक्चुअल में हमारे पास दो ब्रैकेट्स ही बनने चाहिए एंड में, इनमें से सीधा फोर you common आ रहा है, देखो आसान हो जाएगा, सीधा फोर you common, ये you square में से एक यू तो बाहर आ चुका है, एक यू अंदर, और फोर टू ज़ार एट, बस ये इसकी factorization हो गई। इसमें कोई मिडिल टर्म स्पेशली स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर zeroes निकालने के लिए आपको इन दोनों को इक्वल टू जीरो रखना पड़ेगा, तो या तो फोर you zero बनेगा या फिर you plus two zero बनेगा। यहाँ से दो वैल्यूज़ आ जाएंगी, एक यू की वैल्यू ज़ीरो आएगी, एक माइनस टू आएगी। स्टेप बाय स्टेप जैसा आपको सिखाया मैंने वैसा आपने करना है। यू की दो वैल्यूज़ आ गई, इसके बाद sum of zeroes और product of zeroes निकालना है। अब sum of zeroes क्या फॉर्मूला होता है? माइनस बी अपॉन ए। अब देखो एक ज़ीरो आया, दूसरा क्या आया? माइनस टू, दोनों को ऐड कर दिया लेफ्ट साइड में। इधर बी की वैल्यू देखो, बी की वैल्यू कितनी है जी? एट है। ए की वैल्यू आगे देखो फोर है, फोर के टेबल में कटा टू, यानी कि minus two is equal to minus two. तो वेरीफाई हो गया sum of zeroes. Product of zeroes देख लेते हैं। product of zeroes होता क्या है? It is c by a, यानी कि एक ज़ीरो आया और दूसरा माइनस टू है। सी क्या है? कांस्टेंट, लेकिन कांस्टेंट तो गिवन में है ही नहीं। जब कुछ भी कांस्टेंट नहीं है, देखो मतलब जीरो ही है ना लास्ट में, तो सी की वैल्यू ज़ीरो लेनी है, ए की वैल्यू फोर, तो देखो zero is equal to zero, hence verified. तो बड़े आराम से फोर्थ पार्ट मुश्किल नहीं है, आप कर सकते हैं। फिफ्थ पार्ट देखिए, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। अब इसमें भी कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल कैसे करना है इसको देखो, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन को मैं रूट फिफ्टीन का स्क्वायर लिख रहा हूँ। ये मेथड है, तरीका, इसको याद रखना इजी होगा। फिफ्टीन को रूट फिफ्टीन का स्क्वायर लिखा, a square minus b square का फॉर्मूला बन गया, a plus b a minus b. बस यहाँ तक ही कंफ्यूजन होती है सबको, और एक स्टेप में ये हो जाएगा। यूजिंग, यहाँ पे लिख देना है आपने, using a square minus b square is equal to a plus b a minus b. अब zeroes निकालने के लिए आप इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो दो आंसर आएंगे, एक टी की वैल्यू आएगी माइनस रूट फिफ्टीन, दूसरी आएगी प्लस रूट फिफ्टीन। तो कुछ मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान है। और इसी का ही अब sum of zeroes अगर निकालना हो, sum of zeroes मतलब एक माइनस रूट फिफ्टीन आया, एक रूट फिफ्टीन आया, दोनों को लेफ्ट साइड में ऐड किया। बी की वैल्यू होती है जो, जैसे यहाँ पर यू का कोफिशिएंट था, बी की वैल्यू है, यहाँ पे तो वो टर्म है ही नहीं जिसमें वेरिएबल की पावर वन हो, तो यानी कि ज़ीरो आएगा। ए क्या है? टी स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि वन है, तो zero is equal to zero, hence verified. तो sum of zeroes इस तरह से फिफ्थ पार्ट के वेरीफाई किया जा सकता है। product of zeroes भी यहीं पे देख लेते हैं। अब product of zeroes मतलब एक आया है माइनस रूट फिफ्टीन, एक प्लस का रूट फिफ्टीन, सी क्या है? कांस्टेंट लास्ट में कितना? माइनस फिफ्टीन है हमारे पास, ए की वैल्यू वन, तो minus fifteen is equal to minus fifteen. तो product of zeroes भी वेरीफाई हो गया यहाँ पर। तो देखिए कितने आसान क्वेश्चन है। लास्ट पार्ट करने वाले हैं, sixth part, इसी क्वेश्चन का। प्रैक्टिस अपने हाथ से ज़रूर करनी है, खुद से करोगे तो ये क्वेश्चंस अच्छे से हो जाएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट है from examination point of view. If you talk about, definitely these kind of questions are going to come in exam. Three x square minus x minus four. अब यहाँ पर देखो प्रोडक्ट करके क्या आना चाहिए, माइनस फोर मल्टीप्लाई थ्री यानी कि माइनस ट्वेल्व आना चाहिए। सम करके क्या आना चाहिए, माइनस वन। ये मैं फिर से बता देता हूँ, पी के आगे क्या लिखा, ये माइनस फोर है लास्ट वाला कांस्टेंट, थ्री है एक्स स्क्वायर का कांस्टेंट कोफिशिएंट, और एस के आगे ये वाला माइनस वन यानी कि minus four multiply three minus four plus three. अब देखिए क्या बनेगा यहाँ पर, three x square minus four x plus three x minus four, splitting हो गई। अब इन दोनों में से x common, three x minus four, फिर वन कॉमन, ब्रैकेट तो सेम होनी चाहिए ना दोनों, तो ये बन गया जी x plus one into three x minus four. अब जब इन दोनों की प्रोडक्ट को जीरो के इक्वल रखेंगे तो x प्लस वन जीरो हो सकता है या फिर three x minus four zero होगा। तो यहाँ से x कितना आया माइनस वन या फिर x कितना आया फोर बाई थ्री। तो ये दो आंसर आए x के हमारे पास। These are the required zeroes. अब करना है हमें sum of zeroes. Sum of zeroes it is equal to minus b upon a, यानी कि माइनस वन में फोर बाई थ्री ऐड करें, b की वैल्यू क्या है माइनस वन है, ये मिक्स नहीं करना, पहले माइनस फॉर्मूले वाला लगाया फिर माइनस वन यहाँ से वैल्यू निकाली हमने। A क्या है थ्री, तो थ्री एलसीएम लें, माइनस थ्री प्लस फोर, इधर भी वन बाई थ्री इधर भी one by three, hence verified, right. दोनों तरफ सेम आ रहा है। Product of zeroes, what is the formula, it is equal to c upon a. तो product of zeroes में देखो माइनस वन को फोर बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना लेफ्ट साइड में आ गया, सी क्या है कांस्टेंट जो कि माइनस फोर है, ए क्या है कांस्टेंट, आगे कोफिशिएंट कितना है थ्री है, यानी कि minus four by three is equal to minus four by three. Hence verified this relation also, product of zeroes भी वेरीफाई हो गया है। तो बिल्कुल आसान है। देखो पिछले Lecture में हमने पहले दो पार्ट्स कवर किए थे, आई होप आपने घर पे प्रैक्टिस की होगी और आज हमने चारों पार्ट्स नेक्स्ट कवर कर लिए हैं। अच्छे से देखिए इसको, अच्छे से समझिए, राइट। कल हम आगे नेक्स्ट Lecture में अपने सेकंड क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। Thank you so much, God bless you all.